सल्मान ने किस हिरोईन को मूवी में लेने के बाद भी गले नहीं लगाया किस एक्ट्रेस को सल्मान खान के साथ एक ही फिल्म है दो बार रिलीस का मौका मिला इस वीडियो में आपको बताएंगे सल्मान खान से जुड़ी यही डिटेल आमतार पर कोई हीरोईन सलमान खान की फिल्म का पार्ट बने तो फिर उनके साथ रोमांस या फिर एक्षन सीन जरूर करती है लेकिन तब्बू एक मात्र ऐसी अक्ट्रेस हैं जो सलमान की मूवी में होते हुए भी उनके साथ जोड़ी नहीं बना पाई जीत फिल्म में तब्बू हैं लेकिन उन्हें सल्मान के साथ रोमांस करने का मौका नहीं मिला उनकी केमिश्ट्री जीत में सल्मान नहीं बलकि सनी देवल के साथ हुटती है हम साथ साथ है में तब्बू सल्मान से पहले एंट्री लेती हैं लेकिन बहाँ भी बो सल्मान खान को गले नहीं लगा पाती। तबू इसमें मोनीश बहल की पत्नी बनती हैं। सल्मान खान जैहो में तबू को लेते हैं। इस वार फ्रेंस को लगता है शायद तबू की सल्मान के साथ रोमांस करने की हसरत पूरी हो जाए। लेकिन सल्मान अ अपनी बेहन बनने का रॉल लोना उफर कर दिया किसी तरह भारत में सलमान के कहने पर उन्हें कास किया गया तो इसमें भी कैमियो करेक्टर था और सलमान के साथ उन्हें टाइम स्पेंड करने का चांस इसमें भी नहीं मिला सलमान खान के साथ केवल एक फिल्म में दिखने वाली हिरोईन दो बार परदे पर रिलीस हो जाए इस बात के चांस बहुत कम होते है अक्सर कोई एक्ट्रेस सलमान के साथ थेटर में दो बार तभी दिखती है जब वो दो फिल्मों का पाट हो लेकिन भागी श्री उस लखी एक्ट्रेस की लिस्ट में आती है और ये हुआ है मैंने प्यार किया मूबी की बदौलत दरसल मैंने प्यार किया फिल्म 35 साल बाद रिरिलीज होई और इसे फैंस ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया ये फैसला सलमान खान ने इसलिए नहीं लिया कि अपनी पहली फुल फ्लेज मूबी को दिखाया जाए बल्कि फिल्म की यादों को यंग फैंस के साथ शेर करने के मकसद से इसे रिरिलीज किया गया अब इसकी बज़े से मैंने प्यार किया कि हिरोईन भागी शुरी चर्चा में आ गई सलमान खान के साथ शूटिंग के दोरान उनकी कैमिश्ट्री की खटपड भी सब को पता चल गई बनना हर कोई जानता है कि भागी शुरी को बॉलिवड में सिर्फ सलमान की बदौलती लाइम लाइट मिले इसके अलाव उनकी खाते में ऐसी कोई मुवी नहीं जिससे कोई भी जबान पर रियाद रखता हो सलमान खान की गल्फेंड रही एश्वरिया राय उन्हें अपना पती नहीं बना सकी लेकिन एक बार भाई जरूर बनाने की तरफ कदम बढ़ा दिये थे जोश मुवी पहले सलमान खान को अफ़र हुई थी इसमें एश्वरिया और लेडी पाड थी एश्वरिया को पता चला तो उन्होंने इस पर चुपी साद ली लेकिन सलमान ने एश्वरिया का भाई बनने से बना कर दिया ये बही टाइम था जब सलमान और एश्वरिया एक दूसरे को डेट कर रहे थे सलमान खान की इस खबर की चर्चा होने लगी बाब जूद इसके उन्हें रॉल आफर किया गया सलमान अगर कुछ न बोलते तो एश्वरिया राय उन्हें ऑन स्क्रीन भाई बनाने पर राजी हो गई थी दोस्तों सलमान के साथ हीरोनो की इस आजीव के मिक्सी पर आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें जरूर दें